हेलो दोस्तो आज हमें छोटे से कमपनी के बारे में डिसकस करने जा रहे हैं जिनोंने दोस्तो बहुत अच्छा प्रॉफिट दिया है आज के डेट में दोस्तो बहुत अच्छा प्रॉफिट दिया है तो फुल डिटेल के बारे में डिसकस करेंगे क्या हमें उसको बाय करना चाहिए या buy नहीं करना चाहिए जिससे आने वाले दिनों में हमें अच्छा से अच्छा profit हो पाए तो चलिए video start कर लेते हैं आप देख रहे हो perfect view of market और इस youtube channel में आपको एक दिन पहले ही बता दिया जाता है कि कौन सा stock का price increase या decrease होने वाला जिससे आप अपना profit तो बुकी कर सकते हो अगर loss है तो आप exit भी कर सकते हो और वो stock का नाम है दोस्तों आपके सामने आपर देख सकते हैं Thomas को यह stock ने दोस्तों बहुत अच्छा profit दिया है आज की rate में आपर देख सकते हो around 20% का profit है और यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों 44 रुपी stock का price था और 50 रुपी को यह देखे टच करने गया था क्या वज़ा आई ऐसा जो यह stock में इतना ज्यादा और इतना अच्छा performance करना पड़ा दोस्तों और क्या हमें future में ऐसा जो है और भी profit देखने को मिल सकता है ऐसे stock से तो सबसे पहले तो हम इसकी वज़ा देख लेते हैं कि क्या वज़ा के कारण जो है stock में अच्छा से अच्छा performance आया है तो सबसे पहले मैं आप वो दिखा देना चाहता हूँ यहाँ देख लीजे दोस्तों consolidated net sales यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों जो consolidated sales हुआ है company में ठीक है वो कितना था 1727.02 करोड था अब 1.59% from last quarter sales of यहाँ देख सकते है 1,700.00 करोड अब 11.02% from last year same quarter sales तो दोस्तों इस जो quarter में result आया है वो काफी ज़दा और improvement वाली आई है तो इस वज़ा से जो है ऐसे stock में थोड़ा बहुत improvement देखा गया है क्योंकि दोस्तों company जो है बीच में बहुत ज़्यादा गिरावाट आया था इस company में लेकिन अभी यह company बहुत अच्छा perform कर रहा है यहाँ पर देख सकते है company के नाम thomas cook 49.50 के आसपास trade कर रहा है तो दोस् तो आज का जो highest मारा है 49.5 मारा था ठीक है और वहां का वहां ही है भी है मतलब कि दोस्तों यह stock में धीरे धीरे upper circuit आया था और upper circuit आने के बाद जो है यहाँ पर sustain हो चुका है अगर कुछ महीनों पहले की बात कर लेते हैं तो दोस्तों Thomas Cook का जो demand था वो बहुत अच्छा था और बहुत ज़्यादा था ठीक है पहले ठीक है मैं पहले का बात कर रहा हूँ अभी नहीं ठीक है यहाँ पर सबसे पहले में आपको date और time दोनों दिखा देना चाहता हूँ यहाँ पर देख लीजे अक्टूबर 15 2019 में ठीक है अक्टूबर 15 2019 में यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पर बताया जा रहा था कि Thomas को कि India का जो target price बताया जा रहा था 235 रुपेज था 235 अभी आज के date में तो 50 रुपेज में ही आपको मिल राटिक है तो पहले stock का price बहुत ज़्यादा गिर गया था उसके बहुत बढ़ा वज़ा है उसके बात अभी क्यूंकि ज आपस circuit आया है 20% का लेकिन अभी भी अगर हम share में देखे तो दोस्तों इसमें जो है bearish trend ही आपको दिखाया जा रहा है यहाँ पर देख लिजी आपके सामने technical के हिसाब से आपको bearish trend ही यहाँ आपको दिखाया जा रहा है ठीक है moving average में भी आपको साब साब बताया जा रहा ह कि bearish ही है चाहे moving average में दोनों side ले लिजे तो दोनों में आपको bearish दिखाया जा रहा है तो मैं चाहूंगा दोस्तों कि अगर आप यह जो तेजी आई है उसको देखके अगर आप खरीदना चाहते हो तो अपना जो है search भी एक बार कर लिजेगा दोस्तों एक बार valuation भी देख profit है तो दोस्तों सबसे पहले हम 2018 में देखेंगे कैसा था तो minus देख सकते हैं दोस्तों negative 11.25% था ठीक है उसके बाद यहाँ पर देख लिजे 2019 में March में कितना था minus 8% थोड़ा सा improve हुआ था थोड़ा सा ठीक है उसके बाद June यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों January 2019 में यहाँ आपको बहुत अच्छा जो है performance देखा गया था और improvement भी देखा गया था ठीक है यहाँ देख सकते हो डारेक्ट जो negative था वो positive होने के बावजूद 36.60 था तो यह बहुत ज्यादा चेंज था तो ऐसा improvement करना थोड़ा बहुत time लगता है लेकिन उसके बाद September और December में दोस्तों the company जो है करज मुक्त है मान लिजए ठीक है यहाँ पर देक लिए मैं आपको दिखाता हूं total कितना चो पर करज यहाँ पर देख सकते है तो दोस्तों यहां पर देख लिए 8.37 है ठीक है उतना ही है 8.37 लेकिन कमपनी के पास देख लिएते हैं टोटल असेट कितना है क्योंकि दोस्तों कमपनी असेट पे ठीकी होती है मान देख लो येस बैंक क्या है असेट क्वालिटी अच्छा नहीं है उसके कारण जो है है क्योंकि रिएल जो कमपनी का इवल्यवेशन होता है वो यही चीज बताता के कंपनी में कितनी पावर है और वो आने वाली दिनों में आपको कितना ज़्यादा profit दे सकता तो यह main चीज़ दोस्तों मैं आपको दिखाता हूँ company में यहाँ पर देख लिएजिए सबसे पहले मैं आपको dividend दिखाता हूँ dividend के तौर पर यहाँ पर देख लो दोस्तों आपको यहाँ पर 37 37 लेकिन दोस्तों आपको दे तो रहा है ठीक है उसके बाद bonus बोनस देख लेते हैं ठीक है bonus में दोस्तों इस company ने बहुत जादा खतरनाक दिया है यह देखे आपके सामने bonus दोस्तों oh my god omg बोलना चाहिए यहाँ पर आपको समझ में नहीं आ रहा दोस्तों company ने पांच बार बोनस दिया है यह extraordinary है भाई सोचना मुस्किल है extraordinary इसको बोलते हैं इतना सा है बहुत बड़े-बड़े company भी नहीं देते है ठीक है तो सोचना मुस्किल है तो यहाँ पर देख लीजे दोस्तों यह फॉर्स वेरा दूका दिया तहां और सट्रेंड तो कमाल का दिया तो वन का मतलब अगर आपके पस हैं और आपको ऐर सोव में सब pudding मतलब आपके पास मतलब और बड़े-डबल बडबल आपके दिमिप में या ना डिविडेंट के साथ साथ आपको बोनस भी दिया तो बहुत अच्छा दिया दोस्तों यह चीज मुझे अच्छी लगी ठीक है लेकिन बागी सब दोस्तों कमपनी में थोड़ी प्राब्लम भी थी ठीक है तो दोस्तों परमोटर का यहां पर हिस्सेदारी है तो पैसा लगाने से पहले जरूर एक बार देख लिजएगा जिससे आपको भी अच्छा लगा ठीक है और एक बात दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करके इंक्रेज किजएगा अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लिजए क्यूंकि हमारी यूटूब चैनल में आपको बताया जाता है कि कौन सा स्टॉक का प्राइज इंक्रीज है अगर जापको दो लिएक कर दो अगर बता लूटूब चैनल में आपको बताइब थास्तों कि इंक्रीज है झाल झाल